Hello guys, welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Zerodha Kite Me आप हिस्ट्री कैसे देखेंगे, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप trading सीखना चाहते हैं, trading से पैसे कमाना चाहते हैं, तो आप हमारा ये WhatsApp चैनल फॉलो कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। अब हम सिंपल Zerodha Kite ओपन करेंगे एंड Zerodha Kite ओपन करने के बाद जो है हम अपनी प्रोफाइल पे क्लिक करते हैं एंड देखिए आपने जो भी ट्रेड्स वगैरह लिया रहेगा, अगर आप उसकी हिस्ट्री देखना चाहते हैं तो आपको ओपन एग्जीक्यूट ऑर्डर में या फिर ओपन ऑर्डर्स में आपकी जो 24 आवर की हिस्ट्री रहेगी वो आपको शो करेगी। तो आप ऑर्डर्स पे जाके अपनी हिस्ट्री को चेक कर सकते हैं, होल्डिंग्स में भी जा कर के और पोजीशन पे जाके भी आप लोग चेक कर सकते हैं। देखिए पोजीशन में भी जाके आप लोग चेक कर सकते हैं, लाइक जो भी आपने पोजीशन एग्जिट किया रहेगा 24 घंटे तक की वो आपकी पोजीशन यहाँ पे शो करेगी। अब अगर आपको स्टेटमेंट वगैरह की हिस्ट्री निकालना है तो आप प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे, देन यहाँ पे देखिए मैं जैसे कि निकालना चाहता हूँ अपना पी एन एल, ठीक है, टैक्स एंड पी एन एल पे मैं क्लिक कर देता हूँ। देन यहाँ पे किस टाइम का आपको निकालना है, क्वार्टर वन से लेके क्वार्टर थ्री तक का मैं निकालना चाहता हूँ और फाइनेंशियल ईयर आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। देन मैं इस आइकॉन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मेरा जो है इंट्राडे प्रॉफिट जो भी हिस्ट्री रहती है मेरी पूरी यहाँ पे निकल जाएगी। और अगर मुझे इसे डाउनलोड करना रहेगा तो मैं इसको डाउनलोड भी कर सकता हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग हिस्ट्री निकाल सकते हैं Zerodha Kite Me। सो टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।